वेल्कम बैक टू जागो लाहर जनाब और अब जो हम डिसकाशन करने वाले हैं वो बड़ी इंट्रेस्टिंग भी होने वाली किसी तरह से और जो हमारे मेमान हमें जोइंग कर चुके हैं उनका भी मैं तारुफ करवाती चलू हमारे साथ तरीके इंसाफ की जो रुप्ने की गई है मोमिला वहीद की जानिट से पहले इसकी डीटर्स ले ले पे और इसके बाद फर्दर डिसकाशन को काचीन करेंगे मोमिला हम सबसे परे तो यह डिसकाशन का आगास करते हैं कि एक रादा तीसरी बार पेश की गई हैं जी अर्मिला मुझे बार बार इस प्रैक्ट का जो इवान है यह कोई इवान नहीं है यह किस कदर दुख की बात है कि बारा करोड अवाम की नुमाइंदगी करता है यह और इस इवान में उन्होंने आना पसंद नहीं किया मैंने जब पहली रेजुशन जमा कराई तो वह एक टाइम पीरिड होता है वहां पे वह खत्म ह तो वह खुद बखुद फिर खत्म हो गी उसके बात भी दूसरी कराई उसके साथ भी यही सलूक हुआ दीसरी कराई तो उसके साथ भी यह सलूक हुआ यह चोती है उसमें मैंने प्रकाया कि जी कुछ जो हमारे कवानीन है उनको थोड़े देर के लिए मोचल कर एक क्यों कि आज की कारवाई जो है वो उसमें प्राइब बिसनिस नहीं है इस रेजोलुशन के हवाले से भी थोड़ी डीटल दे देदें जो हमारे लेजोलुशन ये इस हवाले से है के चोदरी निसार साहब कमो बेश पांच महीने गुजर चुके है पंजाब अस्टेबलिश हो चुकी ह है यहां पे कानून साजी हो रही है हर हलके का पंजाब का हर चोटा बड़ा जितने भी यह लोग है उनके नुमाइंद के यहां पे हो रही है इस इवान के अंदर लेकिन जो पीपी 10 है रावल पिंडी का जो हलका है जिसमें जो वोटर्स की कुलतादाद है वो कोई सवा दो लाग के करीब है उस हलके के अवाम की नुमाइंद की नहीं हो रही है इवान के अंदर आप यह देखे हैं कि उस अवाम पे क्या गुजर रही होगी जिनोंने वोट की इज़त दो का नारा लगाने वालों को वोट दिया और उनके वोट की इसकदर तोहीन की गए इसका सिर् वोट की जो इज़त है इनको समझा आ जाए कि वोट की क्या इज़त है और वोट देने वाले की क्या इसको जमा कराने का मकसद यह है कि उस हलके की हवाम को नुमाइंदगी मिलने चाहिए जो पिछले पांच मांसे चोद्री निसार की घैर संजीदा रवैय की विरास से नही वहीद और वहां पर उसको डी सीट करके वहां पर दुबारा एलेक्शन करवाया जाए और यह मुतालबा जो है यह वाकी हुकुमत से किया गया है क्योंके हमारे जो रूल्स और परसीजर है पन्याबसंबली के उस सवाले से भी कुछ दिन पहले मुमना वहीद की जानिब से एक नोटस जमा करवाया गया था जिसमें यह कहा गया था कि जो कौई दौबत है 1997 के काईदा 36 और जैली काईदा 4 उसमें एजाद की बात की थी लेक की वही यह जो बड़ी अच्छी करारता था तीन मरतबा यह पहले ला चुकिया अब यह चूती मरतवा आ रही है तो उस उस हौआले से फिर जो हमारे बड़े हैं उन्होंने समझा कि हाँ यह वाकी कुनून में एक सुकम में खला है उसको पूरा होना चाहिए तो इस हवाले करते हैं तो इससे अब यह जो इस में वफाकी हकुमत से मतालबाच किया जाएगा यहां से सब्वारज जाएगी वाकी कुमत को, वफाकी कुमत आगे इस पे कनून साजी करती हैं फिर यह एलक्शन कöमिशन को जाएगी, एलक्शन कोमिशन के रूल्स और प्रोसीजर जो है वो जो उनका कानून है उसमें भी वह अगर चाहें तो चेंजिंग ला सकते हैं तो लेकिन यह जाएगी तुरू कौमी संब्ली से और कौमी संब्ली अगर कौनून साजी कर लेती है फिर तो मामली खतम हो जाता है क्योंकि इससे पहले भी आपको याद होगा बेगम कलसूम ना तो बीमार है ना कोई और वजाए सिर्फ एक जिद्ध है वो जिद्ध उनकी यह है कि मैं मुझे कौमी संब्ली में काम बोर्ट मिले और सुभाई संब्ली मुझे बहुत ज्यादा वोड़ दिये तो मैं मेरे साथ ज्याती हुई है मेरे साथ दांदली हुई है तो अगर आप समयते हैं कि यह आपके साथ जाती हुई तो आप एलेक्शन कमिशन जाए जो जो भी लॉज के अंडर जो चीजे आएंगे उनको भी क्या जाए लेकिन वह मैंना मानू की रिट पर काइम है उस वजह से क्या है कि जो पीपी दस है उस तलके की अवाम जो है उनकी नमाइंद जी नहीं पंजाब समली तो उनकी वास कौन उखाएगा को ब्लंद करेगा तो इसलिए अगर आपको नहीं पुसान तो आप ऐसा कर आप असलीपा दें और जायन कर दें ने लिकिन लॉस तो मुमनहें जो हमारा आइन है उसमें वो खामोश है या इलیک्शन कमिशन खामोश है वरना तो यह भी है कि पांच जलास अगर कोई तो फिर नहीं शिरकत किरता तो उसको मौतल कर दिया जाए या एक 90 days का period है उसके बाद मौतल कर दिया जाए लेकिन वो सिर्फ यहां पे है ना छोटे पे माने पे अगर आप उसको पूरी कारवाई के लिए लेके जाना चाहते हैं तो फिर वहां पे थोड़ी सी खामोशी है जिसकी विज़ासे हमें ये तर्मीम का notice लाना पड़ा तर्म इस इशू को लेकर दो मीटिंग्स कर लिए अच्छा जी और गोरोखोस किया जा रहा है यहां assembly में मेरी करारदाद को ना लगाने की वज़ा से यह हुआ है कि इसका credit भी इसका credit कोई मिले ले लेकिन वो जो उस हलके के सवा दो लाक अवाम हैं उनकी नुमाइंदगी होने च जिसकार किये सीम सहब से एड्मिन्स्रेशन से हर तरह के हर तरह के मसाइल education के health के administration के चोटे से लेके बड़े से हे नुमाइंदगी नहीं थी वहाँ पीपी 10 के मसाइल बताने वाला कोई नहीं था उवाम का क्या कसूर है सिर्फ यह कि उन्होंने चोदरी निसार साहब को व वोट की जो तोहीन कर रहे हैं इस मुकदस इवान की तजहीख है इसमें ना आना और इसकी इजद को तस्लीम ना करना यह साबित करता है उनका ना आना कि वो इसकी तकदस को तस्लीम नहीं करते है बिल्कुल अच्छा एक लाकित वाज़ा जब उनकी सारा यह जो प्रोसीजर होगी और इसके बाद जब हल्फ लेने का मामला है तब भी बहुत जादा कॉंट्रिवर्शल चीजे रही है अब जैसे अब बतारे के जिद है कोई जो कहने लॉजिकल बात मीं जिसके तहर वो नहीं हल्फ उठा रहे हैं वेकुल ऐसा भी है चुके जो पंजाब संभी के जो इस वाले से मोमना ने बड़ा अच्छा इस पर काम किया और बुकैदा तोर पर क्योंकि वैसे भी मोमना एक तवाना वाहाज है असंबली के अंदर बड़ी एक्टिव हैं और वह हमेशा मुफादे आमा के वाले से और सोचल इसूस को वह करते हैं तो इस वाले से भी यह करना रिस्पॉंसिबिलिटी है और अगर इस करारदात पर जिस तरह आप उतारे हैं कि एलेक्शन कमिशन प्रॉपर प्रसीजर की थ्रूए चीज़ें पोस्व होती है तो फदर क्या स्ट्राटिव होगा फिर यह होगा कि एलेक्शन कमिशन बकैदा तोर पर इनको नोटस कर तो जिसमें जो भी ताके उस हल्के की वाम की नमाइंदगी हो सके ठीक हो गया अचा मोमना नमाइंदगी के हवाले से डेफिनेटली आप चूंके हर नया पाकिस्तान तब भी सारा कुछ है रिप्रेजेंटेशन अपर जहां पर लोग आते हैं रिप्रेजेंटेशन करते हैं अपने हल्कों की क्यूंकि बहुत सारे मसाइल हैं आप भी अपने हल्के में बहुत सारे मसाइल देखती होंगी बिगर जो अफराद है डिफिनिटली पीपी जो दस्कि हम बात करें वहां अपर पर की प्रॉब्लम्स हैं उनको आपना किया जाना हाइलट ये भी वहां के लो प्रेस कॉंफरेंस होती थी ये जो अभी वाली रिसेंट जो है उनने काया का जी मेरा नून लीग से बिलकुल तालुक जो है वो वैसे का वैसा मुस्तेकम है मजबूत है मैं कहीं नहीं जा रहा इनके अपनी गवर्मेंट थी उसके बावजूद वहां के स्कूल में इसू है व उन्होंने पिछले भी कुछ सालों में नहीं देखा उसके बावजूद अवाम देखे आपकी इज़त की उन्होंने आपको वोट दिया आपके इस नारे पे यकीन करके वोट को इज़त दो और आप उन्हीं का वोट लेके उन्हीं की नुमाइंदगी करने से इंकारी हो गय के और ये गहर संजीदा रवया मेरा ख्याल है कि एक तरह से चोदरी साहब को इस स्टेज पर आके इस उमर में आके एक्सपोज कर गया है इसका मुझे दिली तोर पे मुझे सदमा है मुझे रंज है चोदरी साहब बहुत काबल एक्तराम है हमारे लिए और मैं बच्पन से देखती आई हूं किस कदर बारीक बीनी से वो देखते रहे हैं मुल्की मौमलात को लेकिन अपने हलके के अवाम को बूल जाना कहा की संची दिए हमेशा बहुत जादा नजर भी आई है और इवन चाहे तरीकें साफ हो जो भी जो पार्टी अज़त हुई है हमेशा उनकी इ इतनी मुहबत इतना इस्तराम पाने के बाद आप अपने हलके के अवाम का हक नहीं दे सके उन्हें तो फिर यह सब कुछ जो है यह तो मिटी में मिल गया है तो खत्म हो गया है अच्छा को जानब से बिलकुल खामोशी है इसमाम ने कोई स्टेट्मेंट कोई प्रेस कॉंट सब्सक्राइब देखने को नहीं आए कि उनकी जानब से कुछ स्टेट्मेंट आती जिस पर वो कहते है कैसा जनाब यह वही बात के जिद वाली बात है और मिला वह अभी ना एक समझ जिसे कहते हैं एक जटका यह एक जो उनको धश्का लगा है वो उस सदमे से बाही नहीं उन्हें पहले मरता सदमा हुआ है कि इस बुरे तरीके से वो हा रहे है अखलाक सब सिर्फ उनका यह मसला नहीं है इवान के अंदर ऑपोजिशन का रवया भी ऐसा ही रैसे वो हकूमत में है अभी तक वो भी इस चीज़ को रियलाइज नहीं कर पाए कि देव लॉस प्राइ एलेक्शन और लेकिन हम तो अभी भी हमारे हाथ में है यह जब चाहें गिरा दें यह करें वो करें यह हमने पहले भी बहुत सुना था जो कहते थे हम शेरवानी का एक बटन नहीं देंगे आज देखें वो कहां पर बैठे में आज वो पहले सुबोट के दर दर देखते हैं हमने कहां से काम शुरू करना है और जहार तक चोदिर नसार अली खां की यह जो चल रही है वह यह है कि एक तो वह हमेशा होता क्या था कि मोमना बेतर जानती है कि वह तो अपने हलके में बहुत कम जाते थे अलेक्शन हुआ वो डाले खतम होगी इस मर्तव अवाम ने यह कि की है उनको जितवाया है बकायदा तरीके से और चोदिर नसार अली खां को यह समझ नहीं लग रहे कि मेरे साथ हुआ क्या है नीचे वे एक सिर्फ एक हलके से वह जीते हैं जबके दूसरे हलके से वह हार गए थे कौमी सम्ब्ली की दूनों सीटें वह लूज कर गए चार अ जा रहे है कि आप उनकी नुमाइंगी करने को होते हैं यह तो बहुत पुर्जोर आवाज होनी चाहिए थी ताके आएंदा के लिए शायद वो अपना बड़ा एलेक्शन भी बना रहे है तो मुमिना अभी चूंकि आ बताने से पहले भी आप तीन नफर कर चूए क्या लग बिल्कुल हम उनकी बहुत इज़त करते हैं पॉजिशन भी वोट लेकिया है वो जहां पे नहीं पर उनकी वो अच्छी वाली चल सकती है वहां पर थोड़ा सा इस तरह का काम भी कर लेते हैं कर गुजरते हैं क्यूंकि वह जाहर सी बात है वो काउंट किये जाते हैं उनका काउंट होता है इसकी वजह से तो इस वजह से आपको लगता है कि पहली तीन बार हुई है तो वह उसमें कुछ इस तरह के गरबढ हुई है मुझे लगता है एक तो टाइम पीरिट की भी बात होती है एक दफा तो ऐसा हुआ था कि हमारा इजलास नहीं हुआ था वह फिर द इस तरह के बहुत सरे मिसाइल है क्या लग रहा है क्या स्ट्राटिगी होगी ताइम पीरिट जो आप लोग मांग रहे है जो मजीद उसे अर्मिला आपकी बात मैंने बीच में काट दी है ताइम पीरिट हम क्यों मांगेंगे गर्वर्मिंट आई है तो यह बड़ी ही एक कह होना चाहिए कि 5 साल के लिए कि और हमनुक्ति इंदे जल रोगा कर दाउन तो हम नहीं नहीं करना हूं तो 5 साल से पंजाब के अंदर जो आस चलते रहे हैं पॉरे में पंजाब की बात करूंगी पाकिस्तान की बात नहीं करूंगी पूरे की लेकिन तीस साल से जो यहां पे हो रहा है अवाम हमारी इतनी जल्दबाज वाकिया हुई है वो चाहती है कि जो तीस साल में खराबियां हुई है वो तीन महीने में ठीक हो जाती है जितने टाइम लगे ना खराबियों को होने में उसे कहले कि बहुत कम टाइम लग जाएगा इनको ठीक करने में तो उसमें थोड़ा सा हॉसले से काम लें, सब्सिडी लगा के प्राइसिज को कंट्रोल में रखना कहीं कि अकलमंदी नहीं है जब आप अपना मुल्क तो गिर भी रख दें लेकिर अवाम को आप सस्ती रोटी दे दें, अवाम को आप लैपटॉप दे दे, अवाम को आप तंदूर का दे दे चकमा, अवाम को आप मेट्रो दे दे, उसी शेहर में आप औरेंच ट्रेन का भी मनसूबा लें यह यह चीज़ें अवाम को नहीं चाहिए थी अवाम जो है वो 67 येस से वो ट्रेवल करे रहे थे कारी रहते हैं वो उदर से गजुमता से शादरा तक ठीक है उसके लिए मेट्रो या औरेंज ट्रेन ठीक है अब वो चूँके ये मेट्रो एकी दारा बन गया और वो रियासत की मिल्कियत है हम इस पे कोई बात नहीं करते हैं थोड़ा साथ देखे तो सही और मुझे खुशी भी होती है देखे कि शौर भी आ गया है लोग सवाल करने लग गया है लोग पॉइंट्स उठाने लग गया है उसमें ये है कि अगर ये तीस साल नहीं बीस साल नहीं दस साल पहले भी इतनी से एकल का मुझारा किया होता तो आज पंजाब इस नहज पे खड़ा ना होता इसागडार सहब ने इसका कितने फीसे दवाम को पता है कि आपका कौन-कौन सा इदारा उना तो मोटर वे गिर भी रख दिया आपके सर पे जिस मोटर वे का इहसान हर वक्त वो लाटते फिरते हैं वो गिर भी पड़ा हुए तो बस मैं ये कहूंगे कि थोड़ा सा हौसला को पाकिस्तान जो है वो मुस्तहिकम होने जा रहा है जिस गर्मेंट को अपने इलेक्ट किया है अपना वोट देखर वह गोमिपन्न जो है वो कभी भी आपको मायूस नहीं आइं अच्छा मोई आप कहने कि एस जसरे आप कहरे आप वोट दिया ये सारे दृफिन चार्ड ज इसलिए भी थी कि कुछ मसाइल हमारे बहुत चारे पिछली गवर्मेंट में भी रहे लेकिन वो एक fantasy भी या एक एले उमीदे दिलाई भी गई अब वो जब कहा गया मैं आते यह करेंगे आते वो तबदिली मैं आपको बता हूँ जदू कि चेड़ी से तो नहीं आते हैं तो वो तब चैने जदे जाए गए अश्छार करना पड़ेगा थोड़ा सब्सक्राइब ब्रदाश करना पड़ेगा तो यह सवाद इन का एजन्डे में इस तिरने काम के, सब के सब शुरू हो चुके हैं, सब के सब शुरू हो चुके हैं, काम शुरू होता है तो इहतिताम की तरफ या तकमील की तरफ जाता है हुमिना जो कि हमें ब्रेक लीने में चाह uwagę को पप्लिक को मेशेज आद को नहीं हैु हमारे प्लाटफरम से तो जरूर मैं पप्लिक नहीं काऊँगी मेहाने सब अपने हैं हमारे पाक पाकिस्तान के खावास हैं जी जो हमें वोट देते हैं ना असल में यही खास है हमारे लिए मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगी कि पाकिसान तहरीक इंसाफ की गर्मिंट जो है वो सिर्फ तहरीक इंसाफ की गर्मिंट नहीं है वो पूरे पाकिस्तान की गर्मिंट है 22 करोड अवाम की नुमाइंदगी करती है और 22 करोड अवाम का ख्याल करती है तो इंचाला हलाद बहुत अच्छे होने जा रहे है मायूस ना हो इस अच्छी गर्मिंट कभी नहीं आई पाकिसान में पहले ये आपको आने वाले चंद महीनों में पता चल जाएगा बहुत अच्छी आपसे बात करके बहुत शुक्रिया ख्लाकर में बाज़सा आपका भी जिनाब हम तो यहीं उमीद करते हैं कि तब्दीली का जो नारा लगा है बहुत जल्द आए ब्रेक लेंगे ब्रेक के बाद हाजिर होंगे और में महमाने में जोइन किने वाले आप देखते रहें जागो नहार